नमस्कार दोस्तो राजस्थान की राजधानी में रहने वाली 25 साल की एक बेटी ने अपनी मा की दूसरी शादी करवा कर समाज में एक नईन मिसाल पेश की है सोशल मीडिया पर समाज सुधार के इस प्रयास काव काफी सहारा दिया जा रहा है सवाल जवाब से जुड़ी एक ब्लॉगिंग वेबसाइट कोरा पर साहसी बेटी ने इस पोस्ट को किया जिस पे दो लाग से ज़्यादा लोगों ने अपने विचार प्रकट किये दरसल गुलाबी नगरी जैपुर की रहने वाली सहीता अगरवाल के 52 साल के पिता मुकेश गुपता 13 मई 2016 को अचानक साइलेंट अटेक में मौत का शिकार हो गए सहीता के मुताबिक यह उनके लिए एक बड़ा सदमा था क्योंकि पिता बिलकुल बिमार नहीं रहते थे कभी किसी ने ऐसा सोचा भी नहीं था उस गमी के बाद सहीता की मागीता अगरवाल डिप्रेशन में चली गई और हर पल दुखी रहने लगी सहीता ने बताया कि पिता के निदन के 6 महीने बाद कोई रहत नहीं मिल रही थी उन्हें वो दिन याद आ रहे थे जब वो आफिस जाते थे और उनकी माँ अब डिप्रेशन में ही रहने लगी सहीता अगरवाल ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरीए बताया कि जैपूर के बाद उसकी गुडगावा में जौब लग गई तो घर में माँ अकेली रहने लगी और उनको अकेला पन इतना खलने लगा कि वह टीवी चला कर सोने लगी मा के अकेले अपन बेटी से देखा नहीं जा रहा था इसलिए उन्होंने 2016 में मेट्रोमोनियल वेबसाइट पर जाकर मा को बिना बताए उनकी प्रोफाइल बना दी इसके बाद रिश्टे आने शुरू हो गए इनी मैंसे एक 55 साल के गोपाल गुपता शादी के लिए तयार हुए हाला कि जब यह बाद बेटी ने अपनी मा को बताई तो उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया दरसल बासवाडा मेरिवेन्यू अधिकारी के पतपर पदस्त गोपाल गुपता की पतनी साथ साल पहले कैंसर में मर चुकी थी उसके बाद से वो अकेले ही रह गए थे इसी बीच सहीता की मा गीता का मेजर आपरेशन हुआ तो गोपाल को इसकी खबर लगी रिष्टा तै ना होने पर भी गोपाल गुपता हॉस्पिटल में गीता की तीमादारी करने पहुँच गए और उनका यही निस्वार्त भाव देखकर उनका मन पिगल गया और दोनों ने शादी कर ली आपको यह जानकारी अगर प्रेणना पूर्ण लगी हो तो इस पर अपने वचार आवशे पर कट करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल बटन को जरूर दमाएं धन्यवाद